Hi guys, welcome back to another video. HPPSC PGT PAPER-1 के लिए इस वीडियो में हम HPGK के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चंस PGT COMMERCE में पूछे गए थे। PGT या अदर एग्जामिनेशन में जिनमें भी पेपर 1 का क्राइटेरिया है, पेपर 1 में सेम ही क्वेश्चन रह रहे हैं HPGK के, यानी उन्हीं चुनिंदा टॉपिक्स में से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो हम इन क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से, question number 11। In Himachal Pradesh the last inhabited village of Baspa valley is. Himachal Pradesh की बसपा घाटी का अंतिम बसा गांव कौन सा है? तो बसपा घाटी का जो अंतिम गांव है बसा हुआ डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में, वो है Chitkul. Chitkul village, option A correct होगा इस क्वेश्चन का। चितकुल विलेज है बसपा घाटी का अंतिम गांव। ये जो बसपा घाटी है इसको सांगला घाटी के नाम से भी जाना जाता है। सांगला घाटी भी पूछ लिया जाता है आपके एग्जामिनेशन में, सांगला घाटी। ओके, अभी असिस्टेंट इंजीनियर का एग्जामिनेशन था, उसमें कांगो पूछ लिया था कि कांगो ये किस जिले में है ये स्थान कांगो, तो ये भी डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में ही है। किब्बर आपने सुना होगा, किब्बर ज-, लाहौल स्पीति में है और किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। 1400 स्क्वायर किलोमीटर का इसका एरिया है टोटल। खास बात यह है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में भी PGT PAPER-1 में क्वेश्चन पूछा गया था। हिमाचल प्रदेश में टोटल 31 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है। अगला क्वेश्चन है question number 12। In which of the following raja of Chamba's time there existed the Hal copper in Chamba. Chamba राज्य के किस निम्नलिखित चंबा नरेश के समय हल कॉपर माइंस अस्तित्व में आई? चंबा राज्य में जब हल कॉपर माइंस के अस्तित्व का पता चला था उस समय चंबा के राजा थे Pratap Singh Varman. Option C correct होगा, प्रताप सिंह वर्मन। प्रताप सिंह वर्मन ये अकबर का समकालीन था, अकबर का समकालीन था प्रताप सिंह वर्मन। और प्रताप सिंह वर्मन के राजगुरु का नाम था रामपति। रामपति प्रताप सिंह वर्मन के राजगुरु का नाम था, राजगुरु का नाम था और अकबर का समकालीन था। ऑप्शन में पृथ्वी सिंह है। पृथ्वी सिंह मुगल बादशाह शाहजहां का समकालीन था, ये शाहजहां का समकालीन था। ये प्रताप सिंह वर्मन के बाद चंबा का राजा बना था। वीर वर्मन कोई ऐसा नाम नहीं मिलता है चंबा राजाओं की वंशावलियों में। भूरी सिंह का नाम आप सभी को पता होगा क्योंकि भूरी सिंह म्यूजियम के नाम से एक म्यूजियम है चंबा में। भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना 1908 में हुई थी। किसने की थी? भूरी सिंह म्यूजियम खोला था डॉक्टर भोगल के द्वारा, डॉक्टर भोगल के द्वारा। ओके, अगला क्वेश्चन है question number 13। Consider the following about Kangra district of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh के कांगड़ा जिले के बारे में निम्नलिखित पर विचार कीजिए।
पहला है कि इसके पूर्व में कुल्लू और मंडी जिले हैं, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। इसके पूर्व में डिस्ट्रिक्ट कुल्लू और डिस्ट्रिक्ट मंडी है। यह क्षेत्र में राज्य का सबसे बड़ा जिला है। राज्य का सबसे बड़ा, बड़ा जिला कांगड़ा नहीं है, सबसे बड़ा जिला है लाहौल स्पीति। कांगड़ा का जो टोटल एरिया है वो है पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस मीटर स्क्वायर किलोमीटर, पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस स्क्वायर किलोमीटर है कांगड़ा जिले का टोटल एरिया क्षेत्रफल, जो कि हिमाचल प्रदेश का टोटल 10.31% एरिया कवर करता है। वहीं अगर लाहौल स्पीति जो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है एरिया वाइज, उसका क्षेत्रफल है तेरह हज़ार आठ सौ इकतालीस स्क्वायर किलोमीटर, जो कि है चौबीस point eight five, twenty four point eight five square kilo percent, चौबीस पॉइंट पचासी परसेंट है टोटल एरिया इसका हिमाचल प्रदेश के कंपेरिजन में। नेक्स्ट स्टेटमेंट है देहरा गोपीपुर की सारी तहसील ब्यास और बंगाना घाटियों में है, तो ये स्टेटमेंट सही नहीं है। लास्ट स्टेटमेंट है मंडी जिले में पपरोला श्रृंखला सिकंदर धार, सिकंदर धार का नाम ले लेती है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। मंडी जिले में जो पपरोला श्रृंखला है उसे मंडी में सिकंदर धार के नाम से जाना जाता है। पपरोला ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ती है और सिकंदर धार ये डिस्ट्रिक्ट मंडी में आती है। ओके, तो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है ये। तो स्टेटमेंट सेकंड और स्टेटमेंट फोर्थ सही है, सॉरी स्टेटमेंट फर्स्ट और स्टेटमेंट फोर्थ सही है, फोर्थ और first. Okay, so option D correct होगा, स्टेटमेंट फोर्थ और स्टेटमेंट फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में कितने बिना बसे गांव हैं? बिना बसे गांव कितने हैं? The number of uninhabited villages in Himachal Pradesh as per census 2011। Uninhabited villages in Himachal Pradesh is 2808, अट्ठाईस सौ आठ विलेजेस अनइनहेबिटेड हैं। ओके, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ये तो हो गया अनइनहेबिटेड। अगर इनहेबिटेड की बात करें, अनइनहेबिटेड विलेजेस की, तो इनकी संख्या है सतारह हजार आठ सौ बयासी विलेजेस। बसे विलेजेस की संख्या है सतारह हजार आठ सौ बयासी और बिना बसे गांव की संख्या है दो हजार आठ सौ आठ। ओके, इन डेटा आपको याद रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है question number 15, how many conservation reserves did Himachal Pradesh have up to 2022? वर्ष 2022 तक हिमाचल प्रदेश में कितने संरक्षण सुरक्षित यानी कंजर्वेशन रिजर्व थे? तो हिमाचल प्रदेश में टोटल 4 कंजर्वेशन रिजर्व्स हैं। अब कौन-कौन से हैं इनको भी जान लीजिए। एक तो है दाड़ला घाट, दाड़ला घाट, सेकंड नैना देवी, नैना देवी कंजर्वेशन रिजर्व, थर्ड है पॉटर हिल, पॉटर हिल और फोर्थ है शिल्ली, इनमें से सबसे पुराना है पॉटर हिल, जो जिसकी फॉर्मेशन हुई थी, क्रिएशन हुई थी 2008 में। बाकी दाड़लाघाट 2013 में, नैना देवी 2013 में और शिल्ली भी 2013 में क्रिएट किया गया था, इनकी क्रिएशन हुई थी। इनमें से सबसे बड़ा है नैना देवी रिजर्व, जिसका एरिया है सतारह point zero one square kilometre. Himachal में पांच ऑप्शन में दिया है, ये पांच नेशनल पार्क्स हैं, नेशनल पार्क्स हैं पांच। कौन कौन से हैं? एक तो कुल्लू में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, दूसरा इंद्र किला नेशनल पार्क, थर्ड हो गया खीरगंगा, ये तीनों डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में है। फोर्थ है सिम्बलवाड़ा नेशनल पार्क, ये सिरमौर में है, सिम्बलवाड़ा एस से और सिरमौर भी एस से, इसको याद रख सकते हैं, सिम्बलवाड़ा सिरमौर में है एस। और फिफ्थ है पिन वैली नेशनल पार्क, ये लाहौल स्पीति में है। इन पांचों में से सबसे छोटा है Simbalbara national park. Simbalbara national park को कर्नल शेरजंग नेशनल पार्क के नाम से भी जाना जाता है, colonel Sherjang national park. Okay, ये सबसे छोटा है और इसका जो है एरिया है वो है सत्ताईस point eight eight square kilometre. अगला क्वेश्चन है question number 16, as per advance estimates the agriculture is expected to grow in 2022-23 in Himachal Pradesh. अग्रिम अनुमानों के अनुसार हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2022-23 में कृषि के विकास की कितनी आशा है? ये एडवांस एस्टिमेट ये 2021 में लगाया गया था, 2022-23 का, तो उस समय का ये एडवांस था। अभी ये पास्ट में हो चुका है, लेकिन ये क्वेश्चन ये पुराना कहीं से एज it is उठाया था। उस समय कितनी एस्टिमेट लगाया गया था 2022-23 के लिए। सो उस समय agriculture was expected to grow 3.5%। Okay, option D इसमें करेक्ट हुआ। अगला क्वेश्चन है, identify the year in which the percentage of Himachal Pradesh growth rate was higher than the national economy. उस वर्ष की पहचान कीजिए जिसमें हिमाचल प्रदेश की विकास दर राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था से अधिक थी। तो वर्ष 2019-20 की हिमाचल प्रदेश की विकास दर राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था से अधिक थी, ऑप्शन सी करेक्ट हुआ। अगला क्वेश्चन है question number 18, the number of cantonment areas in Himachal Pradesh up to 2023 was. Himachal Pradesh में वर्ष 2023 तक सैन्य छावनियों की संख्या कितनी थी? तो कैंटोनमेंट एरियाज जो सैन्य छावनियां हैं हिमाचल प्रदेश में वो टोटल 7 हैं। ऑप्शन बी करेक्ट हुआ, 7 सैन्य छावनियां हैं। कौन कौन सी हैं, कहाँ है? एक तो सुबाथू है, सुबाथू, दूसरी कसौली, तीसरी जतोग, जतोग डिस्ट्रिक्ट शिमला में, सुबाथू और कसौली डिस्ट्रिक्ट सोलन में, सुबाथू पहली, कसौल दूस-, कसौली दूसरी, तीसरी जतोग, फोर्थ डगशाई, डगशाई सोलन में। और फिफ्थ बकलोह, बकलोह, बकलोह चंबा। सिक्स्थ डलहौजी, डलहौजी चंबा। और सेवन्थ योल, सेवन्थ है योल, योल डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। तो ये सात छावनियां हैं हिमाचल प्रदेश में। पूरे देश की बात करें तो पूरे देश में बासठ छावनियां हैं, जिनमें से सात हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty, identify the state which is below Himachal Pradesh in per capita income in 2021-22। उस राज्य की पहचान कीजिए जिसकी वर्ष 2021-22 में प्रति व्यक्ति आमदनी, आमदनी हिमाचल प्रदेश से कम थी। तो वर्ष 2021-22 में पर कैपिटा इनकम हिमाचल प्रदेश की थी दो लाख एक हज़ार दो सौ इकहत्तर। अब हिमाचल से कम पर कैपिटा इनकम किस स्टेट की थी, इस क्वेश्चन में पूछा है। तो पंजाब स्टेट की पर कैपिटा इनकम 2021-22 में हिमाचल प्रदेश से कम थी। तो पंजाब की पर कैपिटा इनकम थी एक लाख अठासठ हज़ार सात सौ आठ। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, how many posts of pradhan were reserved for women in village panchayats by the Himachal Pradesh government in 2010। Himachal Pradesh सरकार द्वारा 2010 में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायतों में कितने प्रधान के पद आरक्षित किए गए? तो 2010 में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायतों में 1622 पद आरक्षित थे महिलाओं के लिए। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अब यहाँ पंचायत की बात हो रही है तो भारत में राजस्थान पहला ऐसा राज्य था, राजस्थान, जहाँ पंचायती राज की स्थापना हुई थी। 2 अक्टूबर 1959 को पंचायती राज की शुरुआत हुई थी राजस्थान के नागौर जिले से, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 22, Shyam Sharan Negi of Himachal Pradesh and oldest voter of India cast his vote in 2022 for the Himachal Pradesh के श्याम शरण नेगी, जो भारत के सबसे पुराने मतदान करने वाले व्यक्ति थे, है नहीं थे, इनकी डेथ हो गई अब, उन्होंने वर्ष 2022 तक कितनी बार मतदान किया? तो उन्होंने 2022 तक 34 बार मतदान किया था। ओके, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, 34 बार। श्याम शरण नेगी ये डिस्ट्रिक्ट किन्नौर से थे और ये आज़ाद भारत के पहले वोटर थे। Okay, first voter. अगला क्वेश्चन है question number 23, identify the location of Dhankar monastery in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में धनकड़ मोनेस्ट्री के स्थान की पहचान कीजिए। तो धनकड़ मोनेस्ट्री स्पीति घाटी में है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, स्पीति। धनकड़ मोनेस्ट्री के साथ स्पीति में एक और मोनेस्ट्री है, की मोनेस्ट्री। की मोनेस्ट्री है। की मोनेस्ट्री हिमाचल की सबसे बड़ी, सबसे बड़ी मोनेस्ट्री है, सबसे बड़ी और सबसे ऊंची। और अगर सबसे पुरानी की बात करें, ओल्डेस्ट की बात करें, सबसे पुरानी मोनेस्ट्री की, तो वो है ताबो मोनेस्ट्री।
ताबो मोनेस्ट्री, ताबो मोनेस्ट्री से भी अभी HPSC के, HPPSC के PG PAPER-1 में इसमें क्वेश्चन पूछा गया था ताबो मोनेस्ट्री से। ये जो ताबो मोनेस्ट्री है ये विश्व की सबसे पुरानी मोनेस्ट्री में से है। ये जो ताबो मोनेस्ट्री है इसे हिमालय का अजंता कहा जाता है, हिमाचल का अजंता या हिमालय का अजंता, हिमालय का अजंता कहा जाता है ताबो मोनेस्ट्री को। हिमालय का या हिमाचल का, हिमाचल का एलोरा किसे कहा जाता है, किस टेंपल को कहा जाता है हिमाचल का एलोरा? कमेंट सेक्शन में लिखना है आपको। ताबो मोनेस्ट्री की स्थापना हुई थी 996 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, the banners of the east titled painting was made by which of the following painter of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के निम्नलिखित चित्रकार ने बैनर्स ऑफ द ईस्ट शीर्षक चित्रकला बनाई थी। बैनर्स ऑफ द ईस्ट ये पेंटिंग निकोलस रॉरिक की है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, निकोलस रॉरिक। इसके अलावा और पेंटिंग्स भी हैं इनकी, जैसे mother of the world, Himalayas, visitor of visitor from the over the sea, drops of life, the last angel, burning of darkness, ये सारे इनके पेंटिंग्स के नाम थे। निकोलस रॉरिक को महर्षि के नाम से जाना जाता है, महर्षि इनका उपनाम था। राजकुमारी अमृत कौर जो ऑप्शन में है, ये हिमाचल प्रदेश के महासू संसदीय क्षेत्र से संसद चुनी गई थी लोकसभा में उन्नीस सौ बावन में, बावन की जनरल इलेक्शन में। और ये राजकुमारी अमृत कौर भारत की पहली महिला हेल्थ मिनिस्टर रही, स्वास्थ्य मंत्री। भारत की पहली महिला स्वास्थ्य मंत्री, हेल्थ मिनिस्टर राजकुमारी अमृत कौर रही। ओके, अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आज का। सूरत सिंह वैद्य या वैद्य सूरत सिंह भी कहा जाता है इन्हें, a member of Prajamandal belonged to which following district of Himachal Pradesh? Prajamandal के सदस्य, अ, सूरत सिंह वैद्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले से, से थे? इनका संबंध डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से था, डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से थे Vaidya Surat Singh. Option A correct हुआ। Okay, so that's it. Next video में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे प्रजामंडल को, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। इन क्वेश्चन पेपर के पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ आपको वीडियोस के लिंक और पीडीएफ्स टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दी जाती हैं। इसके अलावा आप WhatsApp- चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Make sure you hit the subscribe button, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। अपना फीडबैक जरूर लिखें कमेंट सेक्शन में। Thank you so much, have a nice day and God bless you all.